Commercial Refrigeration में अगरणी होने से Blue Star ना सिर्फ अपने ग्राहकों को बहतरीन क्वालिटी के प्रोड़क्ट्स देता है बलकि उन्हें बहतरीन तरह से काम लेने का तरीका भी बताता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Blue Star Deep Freezer से संबंधित क्या करें और क्या ना करें Freezer ऐसी जगा रखा हो जहां उसे बहतर हवा के लिए हर तरफ से एक एक फीट की जगा मिल सके ज्यादा वक्त तक बंद रहने के बाद या शुरुवाती लोडिंग के कम से कम तीन घंटे पहले Freezer को चालू कर देना चाहिए अगर Freezer में अकसर आइस्क्रीम रहती है तो इसे कम से कम 6 घंटे तक लगातार चलने दे नमी ज्यादा होने पर Frost या पानी को सूखे तॉलिये से पोचना चाहिए Freezer कभी भी पारिश, सीधी धूब या किसी तरह के गरम स्त्रोत के संपर्क में नहीं होना चाहिए जब बिजली बंध हो तब सही तापमान बनाए रखने के लिए धककन खोलने से बचें रात के समय, Freezer को बंध नहीं करना चाहिए इन बातों को ध्यान में रखकर आप ये सुनिश्चत कर सकते हैं कि आपके Blue Star Freezers आपको लंबे समय तक पहतर performance देते रहेंगे